नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Job Luck पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करेंगे PTET counselling 2020 के बारे में। जहाँ दोस्तों बीएड दो वर्षीय पाठ्यक्रम, साथ ही साथ बीए बीएड बीएससी बीएड चार वर्षीय पाठ्यक्रम क्या है टुडे लेटेस्ट अपडेट, इस बारे में बात करेंगे आज की वीडियो में। उसी के साथ बात करेंगे upward movement को लेकर एक बड़ी दिक्कत के बारे में और उसी के साथ अन्य कई सारी बातें करेंगे आज की वीडियो में। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की इस वीडियो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट की, आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और पास में स्थित बेल आइकन को जरूर से प्रेस करें। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें। चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले तो बात करते हैं भाई आपके New allotment list के बारे में। बीएड दो वर्ष वाले सभी कैंडिडेट्स को मैं ऑलरेडी दो वीडियो उपलब्ध करवा चुका हूं इस New allotment list को लेकर, तो ज़्यादा जानकारी आज की इस वीडियो में आपको नहीं दूंगा। बस इतना कहना चाहूँगा कि भाई आपके लिए एक अंतिम मौका आएगा, एक अंतिम allotment list आएगी जिसमें कि आप अपनी कॉलेज चॉइस को भी एडिट कर सकेंगे, सब कुछ नए सिरे से कर सकेंगे। यह अंतिम मौका आप सभी अभ्यर्थियों के लिए होगा। इसके लिए विस्तृत वीडियो मैंने ऑलरेडी उपलब्ध करवा रखी है, तो आप वीडियोस में जाकर इस वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो के अंतर्गत आपको अंतिम allotment list के बारे में संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। उसके बाद दोस्त बात करते हैं आज के upward movement को लेकर। तो फ्रेंड्स upward movement को लेकर एक बड़ी समस्या आ रही है कि जैसे ही यहाँ पे कैंडिडेट upward movement करने के लिए जाता है, जैसे टू ईयर के सेक्शन पर क्लिक करता है, उसके बाद apply upward movement के सेक्शन पर क्लिक करता है, उसके बाद ये सारी डिटेल्स को फिलअप करता है और उसके बाद लॉगिन के बटन पर क्लिक करता है, तो अभ्यर्थी को ये शो होता है कि आपको फर्स्ट चॉइस का कॉलेज मिला है, इसीलिए आप upward movement नहीं कर सकते। जबकि अभ्यर्थी का ये कहना है कि सर मुझे तो एक नंबर का कॉलेज मिला ही नहीं है, मुझे तो दस नंबर का कॉलेज मिला है या फिर मुझे तो लिस्ट में से ही कॉलेज नहीं मिला है। तो भाई ये एक टेक्निकल इशू है, इसमें मैं भी आपकी कोई सहायता नहीं कर सकता। केवल और केवल PTET की ऑफिशियल वेबसाइट में इसको सुधार करके इसमें यहाँ पे आपकी सहायता की जा सकती है। तो आप इसके हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करें और इस समस्या के बारे में इनको बताएं कि भाई इसको सुधार कीजिए ताकि हम upward movement करवा सकें, अन्यथा हम यहाँ पे upward movement नहीं करवा पाएंगे। और फ्रेंड्स दिक्कत लेने की बात नहीं है, जितनी आप ज़्यादा यहाँ पे शिकायत करोगे उतनी जल्दी यहाँ पे इस फॉल्ट को सुधार दिया जाएगा। और इसी के साथ अगर किसी भाई तथा बहन ने यहाँ पे इसकी हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करके इसके बारे में जानकारी ली है तो प्लीज़ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में उस जानकारी को विस्तृत रूप से हमारे साथ साझा ज़रूर करें ताकि आपके अन्य भाई तथा बहनों की इस मामले में हेल्प हो सके। उसके बाद फ्रेंड्स अगर आप यहाँ पे ये कर सकते हैं कि आप यहाँ पे एक बार लॉगिन कीजिए, उसके बाद दोबारा से लॉगिन कीजिए, जब आपको यहाँ पे फिर से यहाँ पे लॉगिन कीजिए, यानी हो सकता है कि यहाँ पे आप अगेन लॉगिन करो तो आपकी ये समस्या हल हो जाए। भाई टेक्निकल इशू है, इसमें मैं कुछ भी नहीं कर सकता। आप PTET के हेल्पलाइन नंबर पर कॉल कीजिए और आपको वहां से क्या जानकारी मिलती है उस जानकारी को इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर से शेयर कीजिए ताकि आपके अन्य भाई तथा बहनों की हेल्प हो सके। वैसे मुझे जब भी पता चलेगा मैं आपको यहाँ पे वीडियो के माध्यम से सूचित कर दूंगा।
आपका अगला सवाल कि सर upward movement का ऑप्शन कब रहेगा? तो फ्रेंड्स वैसे तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे इसके ऑनलाइन रिपोर्टिंग साथ ही डॉक्यूमेंट अपलोड की डेट आज तीन बजे निकल चुकी है और ऑनलाइन रिपोर्टिंग की डेट आज रात्रि बारह बजे तक है। लेकिन फ्रेंड्स आपके यहाँ पर ये upward movement का ऑप्शन कल शाम तक निन्यानवे परसेंट रहेगा। एक परसेंट इसलिए कि आप यहाँ पे बिल्कुल लापरवाही ना करें। अगर आपका यहाँ पे चेक एडमिशन स्टेटस में प्रोविजनल एडमिशन स्लिप शो हो रहा है तो आप आज ही अभी ही upward movement के लिए अप्लाई कर दें। बाकी इस ऑप्शन के यहाँ पर रहने के कल शाम तक के चांसेस हैं, यानी कल शाम तक हंड्रेड परसेंट ये ऑप्शन आपके यहाँ पर रहेगा। उसके बाद दोस्त बात कर लेते हैं टू ईयर में कुछ लास्ट डेट की। तो लास्ट डेट यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड साथ ही फीस जमा करवाने की पच्चीस से अट्ठाईस थी। आज अट्ठाईस को दोपहर तीन बजे को इसके लिंक को यहाँ से रिमूव कर दिया गया क्योंकि तीन बजे इसकी अंतिम दिनांक थी। उसके बाद आप ऑनलाइन रिपोर्टिंग आज रात्रि बारह बजे तक कर सकते हैं। साथ ही अगर आपने फीस जमा करवा दी है और आपके डॉक्यूमेंट को लेकर कोई दिक्कत है तो आप उस डॉक्यूमेंट को री अपलोड भी कर सकते हैं, उसमें भी कोई इशू नहीं है। आप चेक एडमिशन स्टेटस में जाकर अपना वो डॉक्यूमेंट री अपलोड कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखें इसकी भी लास्ट डेट आज रात्रि बारह बजे तक है। इसके बाद इस लिंक को यहाँ से रिमूव कर दिया जाएगा। उसके बाद बात करते हैं कि भाई डेट बढ़ेगी या नहीं। तो फ्रेंड्स सीधी सी बात है कि आज तीन बजे इसके लिंक को यहाँ से रिमूव कर दिया गया, यानी फीस और डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे जमा नहीं करवा सकते। तो निश्चित रूप से आप मानकर चल सकते हैं कि भाई रात्रि बारह बजे तक का ही मौका है, डेट इसकी नहीं बढ़ेगी। उसके बाद दोस्त बात करते हैं यहाँ पर न्यू अलॉटमेंट की लिस्ट के डेट के बारे में। तो भाई सीधी और सिंपल सी बात है कि कल शाम तक तो upward movement का ऑप्शन रहेगा, उसके बाद भी कम से कम एक दिन का समय तो लेगा ही, यानी न्यू अलॉटमेंट जो लास्ट चांस है वो आपके इस नए साल को आएगा, यानी आप ये मानकर चल सकते हैं कि इकतीस दिसंबर या फिर एक जनवरी को। देन फ्रेंड्स बात कर लेते हैं कुछ चार वर्षीय पाठ्यक्रम के बारे में। तो जैसे ही आप यहाँ पे फोर ईयर के लिंक पर क्लिक करते हैं तो चार वर्ष वालों को ध्यान रखना है कि डॉक्यूमेंट अपलोड करने साथ ही बाईस हज़ार रुपये का शुल्क जमा करवाने की आज लास्ट डेट है, यानी अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार बीस इसकी लास्ट डेट है। और साथ ही आप ऑनलाइन रिपोर्टिंग कर सकते हैं कल शाम बारह बजे तक, कल शाम बारह बजे तक चार वर्ष वालों के लिए है। उसके बाद दोस्त चार वर्ष वालों का एक सवाल कि सर क्या यहाँ पे upward movement का ऑप्शन हमारे लिए भी आएगा क्या या नहीं? तो फ्रेंड्स उसका जवाब है कि फ़िलहाल के लिए निन्यानवे परसेंट यहाँ पे आपके लिए ये ऑप्शन अवेलेबल नहीं होगा, क्योंकि अभी आपकी फुल सीटें यहाँ पर बुक हो चुकी हैं। तो फ्रेंड्स कंफर्म नहीं है, लेकिन निन्यानवे परसेंट यहाँ पर आपके upward movement का ऑप्शन अब नहीं आएगा। और यही बात टू ईयर वालों के लिए है कि भाई आपको भी लास्ट चांस में निन्यानवे परसेंट upward movement का ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं चार वर्ष वालों के लिए कि रिफंड का प्रोसेस क्या है। तो इसके लिए मैं आपको अलग से वीडियो उपलब्ध करवाऊंगा, आपको दिक्कत नहीं लेनी। आप बहुत ज़्यादा सवाल पूछ रहे हैं कि सर यहाँ पे मैंने अकाउंट नंबर नहीं दिया तो रिफंड कैसे होगा, क्या होगा। तो भाई PTET का पैसा कहीं नहीं जाएगा, PTET का पैसा बिल्कुल सेफ है। हर साल अभ्यर्थियों को पैसा रिफंड किया जाता है, आपको भी यहाँ पे रिफंड किया जाएगा, तो इसके बारे में बिल्कुल दिक्कत नहीं ले। जब भी आपका यहाँ पे रिफंड का प्रोसेस होगा आपको अलग से यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका नोटिफिकेशन दिया जाएगा। साथ ही अगर रिफंड यहाँ पे ऑफलाइन बेस पे होता है तो आपको चेक द्वारा रिफंड किया जाएगा। अगर ऑनलाइन बेस पे होता है तो आपको यहाँ पे लिंक दिया जाएगा जिससे कि आप अपनी बैंक डिटेल्स को यहाँ पे ऐड कर पाएंगे। तो बिल्कुल दिक्कत ना लें, एकदम निश्चिंत होकर बैठ जाएं। अगर बात करते हैं रिफंड के टाइम की, तो यहाँ पे आपका रिफंड कम से कम जनवरी के अंतिम सप्ताह या फिर फरवरी के पहले सप्ताह में, यानी काउंसलिंग के समाप्ति के करीब एक महीने बाद रिफंड का प्रोसेस स्टार्ट होता है। लेकिन इस बार यहाँ पे अधिक लेट हो चुका है, तो हो सकता है कि आपके जनवरी के सेकेंड थर्ड वीक में भी आपको यहाँ पे रिफंड के ऑप्शन देखने को मिल जाए और उसके संबंधित नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए। आपको दिक्कत नहीं लेनी है भाई, पैसा आपका कहीं नहीं जाएगा, पैसा वापस आ जाएगा। तो ये कुछ छोटी मोटी सूचना थी आपके लिए भाई। upward movement वाला यहाँ पे जिनको भी पता चला है कि इसका सॉल्यूशन क्या है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। बाकी मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि कल सुबह 10 बजे तक आपको यहाँ पर इसका सॉल्यूशन दे दूं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। अगर कुछ भी पूछना हो तो आप मुझे इंस्टा आईडी Job Luck ऑफिशियल पर पूछ सकते हैं और साथ ही इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं। उससे पहले इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत। मस्त रहें और व्यस्त रहें, दिक्कत न लें, टेंशन न लें, जो है देख जाएं और देखते रहें। दुनियादारी में गिरे गणी है, हैंग अपन हज नहीं आवे, देखता जाओ ज्यों है ठीक है। बाकी अगर नंबर नहीं आयो है तो भाई तैयारी कर जो रीट री छोकी और हमकी PTET पाछो दीजो। एंड अजय टू ईयर वाला तो अजय क्यों टेंशन लेवो, अजय तो एक लास्ट लिस्ट आवनी है, यानी अंतिम चांस यहाँ पर आना है, तो बिल्कुल दिक्कत नहीं लेनी है। मेरे फादर साहब घर पे आ चुके हैं, वो नीचे से ज़ोर ज़ोर से अपने पोते पोती को पुकार रहे हैं, तो वीडियो में उनकी भी आवाज़ रिकॉर्ड हो रही है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। फ्रेंड्स मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।